Hi friends, welcome to Pharmacy Study. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले आइडेंटिफिकेशन टेस्ट फॉर emulsion, यानी कौन सी टेस्ट से हम emulsion पहचान सकते हैं कि ये ओ बाय डब्ल्यू यानी ऑयल इन वाटर टाइप का है या फिर वाटर इन ऑयल यानी कि डब्ल्यू बाय ओ टाइप का है। तो ये जो क्वेश्चन है मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा जाता है Pharmaceutics में, तो इसीलिए जो है मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। मैंने पहले भी इस पर थोड़ी कुछ वीडियो बनाई थी, मतलब इसी तरह की एक मतलब वहाँ पर बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आए थे कि किस तरह से ये सारी टेस्ट परफॉर्म होती है, क्या ये टेस्ट होती है, तो इसलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो जो मेन फोर टेस्ट है वो है dilution test, dye test, conductivity test और फ्लोरोसेंट टेस्ट। अगर डाइल्यूशन टेस्ट की हम बात करें तो ये बिल्कुल सिंपल है। आपको सिंपली एक टेस्ट ट्यूब में मतलब फाइव एम एल ऑफ आपका जो emulsion है वो लेना है और फाइव एम एल जो है वाटर लेना है। अब उसमें आपको मतलब उसी टेस्ट ट्यूब में जिस टेस्ट ट्यूब में आपने emulsion रखा हुआ है उसी में आपको five M L water add कर देना है। अगर आपका emulsion ब्रेक हो जाता है तो इस पर से आपको समझ रहा है कि उसमें जो है ऑयल कंटिन्यूस फेज में है, यानी कि वो जो emulsion है वो डब्ल्यू बाई ओ टाइप का है, यानी वाटर इन ऑयल टाइप का है। क्यों? क्योंकि अगर ज़्यादा उसमें वाटर होता तो हमने जो वाटर ऐड किया है वो वाटर में वाटर सोल्यूबल हो जाता, पर क्योंकि उसमें ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा थी तो जैसे ही हम उसमें वाटर ऐड करते हैं तो कंटिन्यूस फेज जो होती है ऑयल की वो ब्रेक हो जाती है, क्योंकि वाटर की क्वांटिटी बढ़ने की वजह से। तो ये है डाइल्यूशन टेस्ट और इसका प्रिंसिपल। जो डाई टेस्ट है उसमें हम स्कारलेट रेड डाई यूज़ करते हैं, जो कि हम डायरेक्टली emulsion के साथ मिक्स कर देते हैं। उसके बाद में जो है तो माइक्रोस्कोपिक स्लाइड या फिर सिंपली स्लाइड पे जो है उस emulsion का ड्रॉप हम रख देते हैं और उसे हम कवर स्लिप से मतलब कवर स्लिप से कवर करके माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व करते हैं। अगर डिस्पर्स ग्लोब्यूल जो होते हैं वो रेड कलर के दिख रहे हैं और जो ग्राउंड है यानी कि उसके आज उसका जो मतलब आजू आजू बाजू का उसका जो एरिया है वो अगर कलर लेस दिखता है तो emulsion जो है वो ओ बाय डब्ल्यू टाइप का है। इसके मतलब रिवर्स अगर कंडीशन दिखती है, वाइस वर्सा अगर दिखता है तो वो emulsion को हम डब्ल्यू बाय ओ टाइप का emulsion बताएंगे। इसमें जो ग्लोब्यूल रेड हो रहे हैं उसमें स्कारलेट डाई सोल्यूबल हो चुकी है, इसीलिए वो रेड हो गए हैं, तो वो emulsion जो है ओ बाय डब्ल्यू टाइप का होता है। तो ये हो गई हमारी डाई टेस्ट। कंडक्टिविटी टेस्ट जो है वो तो बिल्कुल सिंपल है। इसमें आपको करना ये होता है कि मतलब एक आप बीकर में बीकर में आपको जो है वाटर ऐड करना होता है। वाटर जो है आपको सभी को पता ही है कि जो है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। जो बीकर में आपका emulsion ऐड कर देना है, उसमें जो है दो इलेक्ट्रोड प्लेस करना है और उससे जो है एक बल्ब अटैच कर देना है। उसके बाद जो है आपको वहाँ से करंट पास करना है। अगर लाइट ब्लो होता है या फिर बल्ब आपका ब्लो होता है तो आपका जो emulsion है वो ओ बाय डब्ल्यू टाइप का है, क्योंकि वाटर जो है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर है। और अगर आपकी इसमें वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा है, वाटर कंटिन्यूस स्पेस में है, तो जो है वहाँ पर बल्ब आपका ग्लो हो जाएगा। तो ये सारी आपकी तीन टेस्ट हो गई। जो फ्लोरोसेंट टेस्ट है वो भी मतलब बिल्कुल ईजी है, वो आप पढ़कर भी समझ जाओगे। तो ये तीन टेस्ट मैंने आपको बता दी। अगर इसमें आपको कोई भी डिफिकल्टी हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट में मुझे बताइएगा। Thanks for watching, bye bye.